हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टो मैं चैनल चैनल के संस महुसूमन आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल रहने वाला है क्योंकि आज का जो वीडियो है उसमें हम केवल दो माफ से किसी भी ब्लाउज की साइज हो चैतीज बत्तिश जोतिश चैतिस उसकी परफक्त ब्लाउज बनाना चाहते हो तो केवल दो माफ से अगर कटिंग करना सीखना चाहते हो तो मेरे इस वीडियो को पूरा देगी तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो कटिंग करने के लिए मैंने यह ब्लाउज लिया है आपको चिस साइज का ब्लाउज की कटिं करा। उसके लिए blouse को हमें उल्टा राखना है उल्टा रखना कि बाद बाजू से जो सिलाइ लगी होती है वहां से दोसरी बाजू की जो सिलाइ है वहां तक का हमें माप लेना है जैसे यह है 22 इंच है अब इनी दो माप से हम ब्लाउस की कटिंग करेंगे ब्लाउस कटिंग करने के लिए हमने यह ब्लाउस फिस लिया है अब इसी हमें सबसे पहले डबल फोल्ड करना है डबल फोल्ड हमें इतना रखना है जैसे हमारी जो माप 22 इंच था उसमें हमें आदा करना है यानि 11 इंच में हमें 1.5 इंच एक्स्ट्रा एड़ करना है मार्ज के लिए मार्जन के लिए यानि हमें 12.5 इंच पर इसमें निशान लगाएंगे आपका जो भी नाप होता है जैसे आपका 20 है तो 20 को हम आधा करेंगे 10 इंच उसमें 1.5 इंच एड़ करके यानि 1.5 इंच पर हम मार्ज करेंगे जिस भी size का होता है उसमें हमें 1.5 इंच को add रखना होता है यह हमने 12.5 इंच तक इसे fold कर लिया है अब इसमें लंबा इकन आप लेंगे जो हमारी ready length होगी 14 इंच 2 इंच इसमें add रखेंगे नीचे fold करने के लिए और solder पे margin के लिए अब इसमें जो हमने निशान लगा है वहाँ से पकरते हुए कपड़े को fold करना है यानि यह four fold हो चुका है इसमें एक part थोड़ा बड़ा है एक part थोड़ा चोटा है चोटा वाला part होता है वो पीछे का होता है और बड़े वाला जो आगे एक इंच एक्स्ट्र है वो आगे का होता है जिसमें हम आड़ पट्टी जोडते हैं उसकी मार्जन के लिए हमने एक इंच एक्स्ट्र रखा है अब इसमें जो आगे का पार्ट है यानी जो एक इंच एक्स्ठर है वो पार्ट हमें ऊपर की तरफ रखना है सबसे पहले हम गले की तरफ से जो बन बागle वहां गले का निशान लगाएंगे तीन गण यह जो तीन ग निशान होता है वो लगबख सभी में सेम होता है और लंबाई हम रखेंगी साड़े चैंच यदि आप डीप पहनती हूँ तो इसमें बढ़ा भी सकते हूँ और अगर गोल गला पहनते हो एक इंच पर हम निशान लगा कर इसी गोलाई देंगे दूसरा जो हमारा निशान है हम सोल्डर का लगाएंगे जो की वही सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट होता है जैसे हमारा जो साइज आ 30 या 32 है तो हम 6.5 इंच पर लगाएंगे यदि हमारी साइज 34 या 36 है तो 7 इंच पर हम निशान लगाएंगे वही निशान हम नीचे की तरफ जो हम लगाएंगे हमारी साइज 30-32 है तो हम लगाएंगे 7 इंच पर यदि साइज जादा है 32-34-36 है या उससे जादा है तो हम उसमें बढ़ाएंगे 7.5 रखेंगे या 8 रखेंगे अब जो निशान लगाया है उन्हें मिला लिया है उसमें हम 1 इंच 2 इंच पर 2 मार करेंगे इन दोनों को हम गोलाई देते हुई निशान लगाएंगे इस तरह से बाजू और गले का निशान हमने लगा लिया है अब हम लगाएंगे इसमें जो हमारी 8 पट्टी होती है उसका हम निशान लगाएंगे 8 पट्टी के लिए गले की तरफ से हमें 12 इंच पर निशान लगाएंगे अगर ये बलाउज बना रहे हैं हम वो 34 साइज के लिए बना रहे हैं यदि आपकी साइज है 30 या 32 तो ये निशान 11.5 इंच पर लगेगा और 8 पत्ती लगबग गले की तरफ 5 इंच और सवाजू की तरफ 4 इंच होती है तिर्ची होती है और तिर्ची निशान हम इसमें लगाएंगे अब हम टक्स का निशान लगाएंगे सबसे पहले गले की तरफ से बेने 9.5 पर निशान लगा है और यदि आपके साइज 32 या 36 साइज है तो हमें 10 इंच पर ये निशान लगाना है दोनों तरफ से आदा-दा इंच मारजन के लिए रखा है दूसरी तरफ निशान जो हम गले की तरफ से लगाएंगे वो लगाएंगे धाई इंच उपर से धाई इंच और अंदर के तरफ भी धाई इंच और तीसरा निशान जो लगता है वो बाजू की तरफ से उपर से थाड़े 5 इंच पर हम निशान लगाएंगे और ये जो दो निशान लगाए हैं इनके सेंटर पर लाते हुए हम बीच में छोड़ देंगे अब हम चोथा जो लाश्ट निशान लगाएंगे जो बाज 냄새 er आ लगाएंगे जो बाजो के तरफ से 4 इंच पर लगेगा और इन दोनों के बीच में लाते हुए से निशान करना है इस तरह से हमने ये 4 निशान लगा लिए हैं अब जो इसमें में निशान जो होता है साइज के हिसाब से वह होता है हमारे 12, 12 या 11 इंच वाला जो हमने 8 पट्टी के लिए लगाए था वही निशान साइज 30, 32 है तो हमें लगाना है 11 पर साइज 34 या 36 है तो वह निशान लगेगा 12 इंच पर अब इसमें कटिंग हमने दोनों पार्ट साथ में मार किये हैं तो हम इसकी कटिंग अलग करेंगे जैसे सबसे पहले उपर वाले पार्ट की हम कटिंग करेंगे तो पहले हम आड प्टी की cutting करते हैं दोनों पार्ट को साथ में cut नहीं करना है के वन उपर वाले पार्ट है उसी की ही हमें cutting करनी है गुलाई की cutting करने के बाद इसमें हमें someholder की सीधी cutting की है जो भी हमें दबाव देना है वो हम फिलाई में ही रखेंगे अब बाजू पे हमने दो मार्क की थी दो इंच और एक इंच पे तो हमें दो इंच वाला मार्क है उसी ही कट करना है अब ये साइड की कटिंग हम रखेंगे इस आड़ पट्टी की हम कटिंग करेंगे और साथ ही हम या आगे वाले पार्ट से इने भी हम अलक करेंगे अब हम जो बैक पार्ट है उस पर हम निशान लगाएंगे जो हमने आगे का गलाग कटके था वो 3 इंच पर तो हम 3 इंच का ही निशान लगाएंगे गले का लगबव 3.5-3.5 पर ही निशान लगता है आप खुला ये चोड़ा ब्लाउज पहनते हो तो 3.5 का लगाना है लंबाई मैंने लगए ये 10 इंच अगर आप डीप पहनते हो तो इसकी लंबाई को आप बढ़ा सकते हो और पीछे का गला आप अपमें हिसाब से ये डिजाइन के हिसाब से कर सकते हो मैंने ये गोल्ड इतनी निशान लगाया है अब दूसरा हम लगाएंगे पीछे पी जो हमारी टक्स होते है उसके निशान तो उसमें लंबाई पे हमने 10 इंच पर लगाया है और जो बंत साइड से है वहाँ से मैंने 4 इंच पर निशान लगाया है नीचे भी हमें 4 इंच पर मार्प करते हुई इस तरह से पूरा निशान करना है अब ये गले को हमने कट किया है आप डिजाइन के हिसाब से पीछे का गला कट कर सकते हूँ अब हमें जो फ्रंट पार्ट है उस पर हमने एक एक इंच पर निशान लगाया था उसकी हमें कटिंग रखनी है आगे का जो पार्ट होता है उसमें एक इंच की कटिंग होती है वो एक्स्ट्रा होती है इस तरह से ब्लाउज के फ्रंट और बैक पार्ट के कटिंग हो वही है हम बाजू की कटिंग करेंगे रख सकते हो ब्लाउज की जितनी लंबी आपको बाजू बनानी है यदि आपके साइज ब्लाउज की 30-32 है तो इसमें रखना है हमें साड़े आठ इंच अगर साइज 34-36 या जादा है तो आपको इसको बढ़ाना है जैसे साड़े नो या दस इंच रखनी है लंबाई की हिसाब से ही कट करना है अब खुला भाग है वहां से हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है अगर छोटी बाजू है तो ढाई पर लगाना है यति बाजू लंबी है तो तीन इंच पर निशान लगाना है अब खुले भाग पे जो हमने निशान लगाया है यहाँ से गोलाई देते हुई बंद भाग की तरफ से हम खुले भाग की तरफ से अंदर की तरफ से करते हुई इस पे निशान लगाएंगे अभी जो निशान लगाया है इसकी हम करेंगे कटिंग अगर बाजू लंबी रखते हो तो 3 इंच का मार करते हुए कटिंग करने हैं अब कटिंग करने के बाद ब्लाउस की जो एक तरफ जो आगे का भाग होता है इसमें एक जैसे कि हमने ब्लाउस के आगे के पार पर एक इंच एकस्ट्रा रखे थी वैसे ही बाजू पर हमें एक इंच एकस्ट्रा की कटिंग करते हुए इसमें निशान लगाते हुए से कट करेंगे किसी cutting से ही हमारे blouse की जो fitting आती है वो बहुत ही अच्छे आती है एकदम जो बाजू है वो perfect तरीकी से set होती है यह हमने किसी भी size की blouse को हम इस तरह से cutting आसानी से कर सकते है